Hello everyone, welcome to my channel. I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा।
आज हम बनाने वाले हैं जालीदार सुपर सॉफ्ट ताज़ी ताज़ी Suji ka dhokla. बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी है और टेस्ट में तो एक नंबर टेस्ट है। बेसन के ढोकले से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट है। देख सकते हैं कितने ज़्यादा स्पॉन्जी बन के रेडी है मेरे सूजी के ढोकले। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं मैंने यहाँ तड़का लगाया है, बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी हैं सूजी के और कुछ ही मिनटों में बनने वाली ये सूजी के ढोकले। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी पूरा देखिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा तो इसमें कुछ गड़बड़ी हो सकता है। इसमें मैं कुछ खास ट्रिक्स बताने वाली हूँ, तो इसीलिए आप इसे पूरा वीडियो देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ लेंगे एक कप सूजी और हाफ कप, टोटल हमने डेढ़ कप सूजी लेंगे और नमक। हम यहाँ एक चम्मच चीनी मिक्स करेंगे और यहाँ हम एक कप दूध डालेंगे। आप चाहे इसमें दही का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरा हम पूरा एक कप हम दूध डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसको पंद्रह मिनट के लिए फूलने के लिए हम छोड़ देंगे। अब पंद्रह मिनट हो चुका है, मेरा सूजी फूल चुका है। मुझे लग रहा थोड़ा टाइट है, इसको हल्का सा पतला घोल बनाना है तो हम इसे पानी डालेंगे। और मैं आपको बोला था मैं एक ट्रिक बताऊंगी, वो ट्रिक ये है जो एक चम्मच बेकिंग पाउडर हम डालेंगे। हम लोग एक गलती करते हैं, बेकिंग पाउडर पहले ही डाल के उसको आधा घंटा के लिए रेस्ट छोड़ते हैं, पर ऐसा नहीं करना है। बेकिंग पाउडर तभी डालेंगे जब हमको स्टीम करना है। अब हम देखिए मेरा पानी यहाँ चढ़ा दिए हैं, यहाँ गर्म करने के लिए देते हैं फटाफट। अब हम बेकिंग पाउडर डाल दिए हैं, फटाफट टीन में हम अभी ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें एक चम्मच हम ऑयल डाले हैं। अब इसको देरी नहीं करना है, नहीं तो इसका जो बबल्स है आप देख सकते हैं कितना फूला फूला लग रहा है, वो बबल्स हट जाएंगे। तो चलिए मेरा पानी गर्म हो गया है, इसको ढक्कन डाल के हम चेक करते रहेंगे। अब देखिए हल्का हल्का फूलना स्टार्ट हो गया है। आप देख सकते हैं ये मेरा Suji ka dhokla बन के रेडी है। मेरे चक्कू में किधर नहीं लग, चिपक नहीं रहा है, तो इसका मतलब है ये बन चुका है। तो चलिए हम इसको निकालते हैं, आराम से निकाल लेते हैं। उसके बाद इसको हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। कढ़ाई चढ़ा देते हैं, उसमें तड़का करने तड़का करने के लिए यहाँ मैंने तड़का के लिए राई लिया है, कुछ करी पत्ता और सूखा लाल मिर्च।
और इसमें हम अभी पानी डाल देंगे और हल्का खट्टा के लिए खट्टा मीठा चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए हम नींबू का यूज़ किए हैं और दो चम्मच चीनी। तो ये खट्टा मीठा जो तड़का है बहुत ही टेस्ट लगता है। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक टिन, एक प्लेट की मदद से हम इसे निकाल के आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा फूले हैं, वाह बहुत ही अच्छे फूले हैं, आप देख सकते हैं। और नरम बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी है, एकदम केक से भी ज़्यादा नरम बना है। तो मैं आपको एक कट करके दिखाती हूँ। देखिए कट करने में भी डर लग रहा कहीं टूट ना जाए, इतने ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी हैं। तो चलिए मैं सारा कट कर लेती हूँ, पीस पीस में कट कर लेंगे। उसके ऊपर हम तड़का डालेंगे। तड़का में आप अपने अनुसार चीनी मिक्स कीजिए, आपको कितना मीठा पसंद है कितना खट्टा। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा स्पॉन्जी बन के रेडी हैं। तो आप चलिए, ये झटपट दो मिनटों में बनने वाली Sujikadhokla रेडी है। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा बना है। Okay bye.